हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं विकास और स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं, अगर आपके पास भी है कंप्यूटर या लैपटॉप और आप उसमें डाउनलोड करना चाहते हैं व्हाट्सएप, यानी कि आप व्हाट्सएप डाउनलोड करना चाहते हैं और चलाना चाहते हैं, तो व्हाट्सएप को डाउनलोड कैसे करें, आइए आज की इस वीडियो में समझते हैं। यहाँ पर आपके लैपटॉप और कंप्यूटर में नेट चालू होना चाहिए, यानी कि नेट ऑन होना चाहिए। फिर आप अपने सिस्टम में गूगल चालू करें, गूगल का पेज ओपन कर लीजिए। अगर ये नहीं मिलता है तो आपको आपके लैपटॉप पे या कंप्यूटर में मिलेगा माइक्रोसॉफ्ट एज, तो माइक्रोसॉफ्ट एज सर्च करें, यहाँ पे वही मिल जाएगा। अगर ये नहीं मिलता है तो आप टाइप करें इंटरनेट एक्सप्लोरर, आप ये भी लिख सकते हैं, तो भी आपके पास एक पेज आ जाएगा जहाँ पे आप व्हाट्सएप सर्च कर सकते हो। तो यहाँ पे आइए और इस डब्बे में आप लिखिए WhatsApp download, W H A T S A double P WhatsApp download, और एंटर कर दीजिए। यहाँ पर आपको पहली वेबसाइट ही मिल जाएगी डाउनलोड व्हाट्सएप, इस वाले पे क्लिक करिएगा। इस वाले पे क्लिक करने के बाद थोड़ा सा वेट करिएगा। यहाँ पे कह रहा है फ़ोन के लिए, ये आईफोन के लिए, ये कंप्यूटर लैपटॉप के लिए। अब यहाँ पे ध्यान रखना है, यहाँ पे कह रहा है डाउनलोड फॉर विंडो 32 बिट, अपने आप ही ये सिलेक्ट कर लेगा आपकी बिट। पर अगर सिलेक्ट नहीं करता है, जैसे कि अगर आपका कंप्यूटर या लैपटॉप 64 बिट का है तो यहाँ पे 64 बिट करने के लिए दे रखा है। इसके अलावा अगर आपके पास मैक ओएस है तो आप ये भी कर सकते हैं, यहाँ पे मैक ओएस के लिए दे रखा है। तो यहाँ पे डाउनलोड फॉर विंडोज़ 32 बिट पे क्लिक करें, थोड़ा सा वेट करें, नीचे की तरफ एक सॉफ्टवेयर डाउनलोड होने लग जाएगा, तो आपको थोड़ा सा वेट करना है, इसे डाउनलोड कंप्लीट होने दीजिए, फिर आपको इसे इंस्टॉल करना है। तो इंस्टॉल कैसे करना है मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पे डाउनलोड कंप्लीट हो चुका है, फिर आप इस पर क्लिक करें, यानी इसे ओपन करें डबल क्लिक करके। क्लिक करने के बाद यहाँ पे थोड़ा सा वेट लेगा ये, और अगर आपके कंप्यूटर या लैपटॉप में व्हाट्सएप इंस्टॉल होने लग जाएगा कुछ इस तरीके से, और अगर यस करने को बोलता है तो यस करना मत भूलिएगा। तो ये व्हाट्सएप इंस्टॉल हो रहा है, आप देख सकते हैं। थोड़ा सा आपको करना है वेट। अब यहाँ पे क्या करना है, इसमें व्हाट्सएप क्या है चालू करना है, मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पे हम इसे करते हैं, तो ये ओपन हो रहा है, ये वाला पेज आपके पास आ जाएगा। अब यहाँ पे आपको ध्यान रखना है, यहाँ पे आप डायरेक्ट नंबर से आईडी नहीं बना सकते हैं। यहाँ पे आपको अपने फ़ोन का ही व्हाट्सएप चलाना होगा, यानी फ़ोन में आप जो व्हाट्सएप इस्तेमाल कर रहे हैं वही इस्तेमाल कर पाएंगे। इसके लिए यहाँ पे आपको ये पेज मिलेगा, यहाँ पे आपको मिलेगा ये option keep me sign in, ये टिक मार्क होना चाहिए। फिर आपको अपने फ़ोन में व्हाट्सएप चालू करना है। व्हाट्सएप चालू करने के बाद आपको ऊपर मिलेंगे तीन डॉट, इस पर टच करिए। यहाँ पर आपको मिलेगा लिंक्ड डिवाइस या आपको मिलेगा डिवाइसेस या व्हाट्सएप वेब, तो इस पर क्लिक कर लीजिए। थोड़ा सा वेट करिए, थोड़ा सा वेट करिए। यहाँ पे आपके पास ऐसा पेज आ जाएगा। यहाँ पे आपको मिलेगा लिंक और डिवाइस, इस पर क्लिक करें। यहाँ पे आपसे पैटर्न लॉक या पासवर्ड डालने को कहेगा तो डाल दीजिए। तो यहाँ पे अपना हम फिंगरप्रिंट लगा देते हैं और आपके फ़ोन का कैमरा चालू हो जाएगा। आपको इस कैमरे से, जो कैमरा दिख रहा है, इस कैमरे से आपको ये वाला क्यूआर कोड स्कैन कर देना है। तो हम स्कैन करते हैं, आपको हम इसे कंप्यूटर हम इसको कंप्यूटर पे लेके जाते हैं। तो हम इसे लेके जाते हैं और हम इसको ऐसे करके स्कैन करेंगे जैसे ही, तो अपने आप ही हमारे कंप्यूटर में व्हाट्सएप चालू हो जाएगा। आप देख सकते हैं ये चालू हो गया है। तो ऐसे आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। अब यहाँ से आप इसे क्रॉस कर सकते हैं। अब आप इसे चालू करना चाहते हैं दोबारा, यहाँ पे आइकन बना हुआ आ जाएगा ऊपर की तरफ ही। आप इसे यहाँ से चालू कर सकते हैं, वरना यहाँ पे आप विंडो बटन में जाएंगे, व्हाट्सएप आप लिखेंगे यहाँ पे, तो यहाँ पे व्हाट्सएप लिखा हुआ आ जाएगा। आप व्हाट्सएप ई एक्स ई वाले पे ना करें, व्हाट्सएप वाले पे क्लिक करें और आपका व्हाट्सएप फिर से चालू हो जाएगा। तो शायद आपको समझ में आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आई है, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा।